नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra solution पर और मैं हूं गणेश ओझा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की जो 2000 की किस्त आती है सभी किसानों की, तो उसमें जो दसवीं किस्त है वो अभी किसी भी किसान की नहीं आई है। लेकिन दोस्तों, जब तक आप ई के वाई सी नहीं करोगे तब तक किसी भी किसान की जो दसवीं किस्त है वो नहीं आएगी। तो आपको किस प्रकार से के वाई सी करना है, के वाई सी कंप्लीट होगा या नहीं होगा, सी एस सी से आप किस प्रकार से के वाई सी कंप्लीट करोगे, इसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। दोस्तों, सी एस सी के ऊपर भी ये सर्विस है वो चालू हो चुकी है। तो केवाईसी किस प्रकार से करना है, आपको आ जाना है पीएम किसान की इस साइट के ऊपर, यानी P M Kisan dot G O V dot in. यहाँ पर जैसे ही आप आओगे तो दोस्तों यहाँ पर ऊपर आप देखोगे सी एस सी लॉगिन, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने एक जो नया पेज है वो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ओटीपी और बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो दोस्तों अभी इसमें थोड़ा एरर चल रहा है, तो मैं आपको यहाँ पर डायरेक्ट है वो जो केवाईसी है वो करके दिखाता हूँ। यदि सीएससी से होगा तो मैं सीएससी से भी बता दूंगा। तो आपको इस EKYC वाले बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको आधार पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर आधार नंबर है वो लगा देता हूँ। दोस्तों आधार लगाने के बाद में आपको यहाँ पर कैप्चा कोड है वो लगा देना होगा। कैप्चा कोड लगाने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले जो, जो कैप्चा है वो कंप्लीट कर देता हूँ। इसके बाद में हम यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक करते हैं। दोस्तों जैसे हम सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर है वो भी लगा देना होगा। मोबाइल नंबर लगाने के बाद में आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों आपके मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी आएगा, तो आपको उस ओटीपी को भी यहाँ पर लगा देना होगा। दोस्तों ओटीपी लगाने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट फॉर ऑथ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से EKYC is successfully submitted, तो ये मैसेज आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप सभी किसानों की जो EKYC है वो कंप्लीट कर सकते हो। ये उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको वीडियो पसंद आ जाता है, वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा लेना, ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। यदि आपके सामने भी कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।